हफीज गुलाम सरवर साहब, ये वोट बैंक की राजनीति है या एक विशेष वर्ग में डर पैदा करने की कोशिश की जा रही है? सबका साथ सबका विकास की बात मौजूदा सरकार करती है, ऐसा क्या हो रहा है जो ये बताने की कोशिश की जा रही है कि आज का मुसलमान बहुत डरा हुआ है, मुसलमान होना सबसे बड़ा पाप हो गया है इस देश में?
नहीं, ये बात तो बिल्कुल अपनी जगह दुरुस्त है कि मुसलमान होना इस मुल्क में वाकई पर पाप हो चुका है, लेकिन इसका आरोप केवल मोदी जी पर अगर मढ़ा जाएगा तो ये उचित आंसर नहीं होगा। इस मुल्क में जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं, कथित तौर पर अपने आप को सेकुलर कहने वाली, मुसलमानों के नाम पर घड़ियाली आंसू बहाने वाली पार्टियां भी बराबर की दोषी हैं। और मौजूदा दौर में जो इमाम बुखारी साहब ने जो चिंता प्रकट की है, वो कहीं से भी उसको पॉलिटिकल लाख आप बनाकर पेश करें, उसे पॉलिटिकल नहीं कहा जाएगा। वो जो हकीकत है वो आईना सरकार के सामने रखा है। मुस्तकिल पिछले कई वर्षों से जो कुछ हो रहा है, सरकारी, गैर सरकारी, यहाँ तक के अदालती, अब मैं अदालती एडिशनल कह रहा हूँ, जिन जिन जजों ने इन गैर कानूनी कामों पर लगाम लगाने की कोशिश की, उन जजों को उसी रात में बदल दिया गया। ये मैं नहीं कह रहा हूं, आप पत्रकार हैं, बता दीजिए देश को कैसा हुआ या नहीं हुआ, तो नाम मैं बता दूंगा। अभी नूह में बुलडोजर जो गैर कानूनी जबरदस्ती चलाया जा रहा था, मुसलमानों को नेस्तो नाबूद जो लिस्ट बनाकर किया जा रहा था, और अभी भी जो गिरफ्तारियां हो रही हैं उस पे जो कोर्ट ने ब्रेक लगाने की कोशिश की, जिस जज ने की, उसका ट्रांसफर हो गया। अरे भाई, अगर ट्रांसफर था भी तो आपको दो चार दस दिन आगे पीछे करना चाहिए। ये इनडायरेक्टली मैसेज कोर्ट को भी दिया जा रहा है कि सरकार के इस गैर कानूनी काम में अगर आप टांग अड़ाएंगे तो हम सीजेआई को भी नहीं बख्शेंगे, चुनाव आयोग से उनकी भी छुट्टी करवा देंगे। तो ये सारी चीजें हो रही हैं। लेकिन फिर मैं दोहरा रहा हूं, कांग्रेस के जमाने में वही हुआ, आज भी कांग्रेस मोदी जी के साथ है मुसलमानों के नाम पर, आज भी सपा साथ है, बसपा साथ है, आरजेडी साथ है, जेडीयू साथ है, टीएमसी साथ है।
ये इतना गुस्सा क्यों है हफीज गुलाम सरवर साहब?
मुसलमानों के लिए कोई नहीं है, मुसलमान अपने हाल पर है।
ये इतना गुस्सा आप लोगों के अंदर क्यों है, या ये इतना विक्टिम आप अपने आप को क्यों बताने की कोशिश कर रहे हैं? अगर आपने हरियाणा या ताजा ताजा जो ये घटनाक्रम हो रहा है नूह में, अगर आप इसका जिक्र करेंगे तो सर जरूरी नहीं है कि सिर्फ मुसलमानों के घर टूटे हैं, कई हिंदुओं के घर भी टूटे हैं।
सिर्फ मुसलमानों के, एक भी हिंदुओं के नहीं, एक भी नहीं, एक भी नहीं, एक भी नहीं।
नहीं नहीं, कई हिंदुओं के घर भी टूटे हैं, कई हमारी रिपोर्ट है, हमारे संवाददाता खुद ग्राउंड पर जाते हैं।
आपके सहयोगी भी गलत हैं, मैं कह रहा हूं सब गलत है, खुले आम रौंदा जा रहा भाई।
बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल नहीं। यानी आप जो कहेंगे वही सही है, ग्राउंड पर जो पीड़ित है वो जो बता रहा है वो सही नहीं है।
वही सही, जैसे मोदी जी की सरकार में खाता न बही, बुलडोजर जिधर जाए वही सही,
नहीं गुलाम सरवर साहब, यही चश्मा आपको उतारना है। ये जो आप डर दिखा रहे हैं ना, ये आप डर दिखा रहे हैं, आप सिर्फ और सिर्फ डर दिखा रहे हैं।
नहीं उतर सकता ना, आंखों से जो देखा हुआ होगा उसे कौन उतारेगा। आप गाली बककर जाते हैं, धार्म, धार्मिक जुलूस है, जितने लोग उस जुलूस में गए थे सरकार को सबको गिरफ्तार कर लेना चाहिए था।
बुलडोजर की कार्रवाई में, बुलडोजर कार्रवाई में, बुलडोजर कार्रवाई में सब पर बुलडोजर चला है, सब पर बुलडोजर चला है।
भाई गाली देकर धर्म का जुलूस होता है क्या? जीजा और साला का रिश्ता बनाने गए थे क्या? बिट्टू बजरंगी जेल के अंदर है क्या?
वो क्या कहते हैं मोनू मानेसर जेल के अंदर है क्या?
हम्म।
छह महीने से नंगा नाच हो रहा है। एसपी का क्या कहते हैं स्टिंग ऑपरेशन हुआ, दारोगा का स्टिंग ऑपरेशन हुआ, इंस्पेक्टर का स्टिंग ऑपरेशन हुआ, गौ तस्करी के नाम पर मुसलमानों को हथियार ढाल बनाकर करोड़ों की उगाही हो रही है, आप किसी पर कार्रवाई नहीं कर रहे।
तो यहां भी आपको सिर्फ बिट्टू बजरंगी नजर आया, आपको मोनू मानेसर नजर आया नहीं। देखिए हफीज गुलाम सरवर साहब, आप चीखेंगे और चीख कर आपको लगेगा कि आप अपना नैरेटिव सेट कर देंगे तो ऐसे काम नहीं चल पाएगा ना। अगर आपको बिट्टू बजरंगी नजर आ रहा है, अगर आपको मोनू मानेसर नजर आ रहा है, तो आपको वो तमाम लोग भी नजर आने चाहिए जिन्होंने पत्थरबाजी की थी, आपको वो भी नजर आने चाहिए।
नहीं, उसमें बीसों हजार लोग, बीस हजार गिरफ्तारी अगर होगी, इंसाफ होगा तो।
आप दोनों को ताकीद करिए, सिर्फ एक पक्ष को आप ताकीद नहीं कर सकते हैं।
नहीं, मुसलमानों ने कुछ किया ही नहीं बेचारा, वो तो बेचारा है, वो तो बस वो बात याद आ
रही बात बुलडोजर वाली, मैं जवाब ले लेती हूं। कैसी बातें कर रहे हैं आप, कैसी बातें कर रहे हैं हफीज गुलाम सरवर साहब?
प्राची,
आपकी यही सोच, आपकी यही सोच, आपकी यही सोच बताने के लिए काफी है कि कैसे आप लोग डर दिखा रहे हैं देश के मुसलमानों को।
जाती है कि सर दे दो लो जी काट लो, ये माहौल, माहौल बन चुका है। और इसमें कोई दल हमारे साथ नहीं है।
मत बिगाड़िए, अरे मत बिगाड़िए सर इस देश की तहजीब को।
ये मैं इतने बड़े चैनल पर कह रहा हूं, कोई दल झूठा है जो आंसू बहा रहा है।
जवाब दे दीजिए शहजाद पूनावाला जी। ताजा ताजा हरियाणा का मामला है जो इनके जहन में अभी तक है और ये
देखिए
नहीं, मेरे जहन
जी,
कह रहे हैं उसको,
में नहीं, पूरे मुल्क के मुसलमानों के जहन में है,
अब
उसको आधार बनाकर कह रहे हैं मुसलमान डरा हुआ है।
पूरे मुल्क के मुसलमानों के जहन में है।
रुक जाइए प्लीज, रुक जाइए।
देखिए, मुझे लगता है कि यहाँ पर लाउड स्पीकर पर बोलने की आवश्यकता नहीं, लाउड स्पीकर उतारना भी आता है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।